Hello my YouTube family, English literature की दुनिया में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम लोग पढ़ रहे हैं nissim ezekiel की लिखी poem night of the scorpion. शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आगे बढ़ते हैं। तो आज की ये poem night of the scorpion एक फ्री वर्स है जिसमें एट स्टैंजाज हैं और टोटल 47 लाइंस हैं। इसमें कोई सेट राइम स्कीम नहीं है और कोई फिक्स मीटर भी नहीं है। ये एक नैरेटिव पोएम है, एक कहानी लिखी गई है। एक सिंगल एपिसोड है इंडियन फैमिली का, उसके ऊपर ये पूरी पोएम है। ये एनोनिमस है कि इसमें किस मदर की बात हो रही है और किस बच्चे की बात हो रही है ये पता नहीं है, गुमनाम है। तो आइए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं इसका line to line explanation. I remember the night my mother, मुझे याद है वो रात जब मेरी माँ को was stung by a scorpion, एक बिच्छू ने डंक मारा था। अब देखिए यहाँ पे स्टंग का एस और scorpion का एस, दोनों में आगे एस है, ये एलिट्रेशन है। कौन सा लिटरेरी डिवाइस है ये? एलिट्रेशन, अनुप्रास अलंकार। दोनों एस एस से शुरू हो रहे हैं। I remember the night my mother was stung by a scorpion, मुझे याद है वो रात जब मेरी माँ को एक बिच्छू ने डंक मारा था। Ten hours of steady rain had driven him, दस घंटे की लगातार बारिश के कारण वह to crawl beneath a sack of rice, crawl मतलब रेंगना, beneath a sack of rice नीचे से, सैक यानी बोरा चावल का। तो दस घंटे की लगातार बारिश के कारण वह रेंग के चावल के बोरे के नीचे से आया। Parting with his poison flash, उसने अपना विष छोड़ दिया जोर से। अब यहाँ पार्टिंग का पी और पॉइजन का पी, ये दोबारा यहाँ पे अनुप्रास अलंकार है, एलिट्रेशन है। पोएटिक डिवाइस एलिट्रेशन का इसमें बहुत ज़्यादा यूज हुआ है। फ्लैश ऑफ diabolic टेल, यहाँ पे diabolic से क्या मतलब है? दो मुहा दुष्ट, दो मुंह वाला दुष्ट। जो उसकी पूंछ थी उसका फ्लैश हुआ। इन द डार्क रूम, अंधेरे कमरे में। यहाँ diabolic का डी और डार्क का डी एलिट्रेशन दिखा रहा है। तो उसने विष छोड़ दिया जोर से अपनी दुष्ट पूंछ से, अंधेरे कमरे में चमक हुई। He risked the rain again, वह फिर से बारिश में चला गया। यहाँ रिस्क्ड और रेन के आर एलिट्रेशन को शो कर रहे हैं।
The peasants came like swarms of flies, किसान आए मक्खियों के झुंड की तरह। अब यहाँ किसानों का कंपैरिजन, उनके आने का कंपैरिजन किया गया है मक्खियों के झुंड से। तो ये यहाँ पे सिमली है। सिमली एक लिटरेरी डिवाइस है, एक पोइटिक डिवाइस है। जब किसी को किसी के साथ कंपेयर किया जाता है कि वो उसके जैसा, तो उसे सिमली कहते हैं। And buzzed the name of God a hundred times, और जाप करने लगे भगवान का नाम सैकड़ों बार। To paralyse the evil one, ताकि लकवा हो जाए दुष्ट को। यहाँ दुष्ट किसे कहा गया है? scorpion को। तो ये एक मेटाफर है। मेटाफर यानी कि किसी को किसी के जैसा कहने के लिए लाइक जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाए और उसको वो डायरेक्ट कह दिया जाए। जैसे मेरा भाई शेर जैसा है, ये सिमली है, और मेरा भाई शेर है, ये मेटाफर है। तो यहाँ scorpion को डायरेक्ट इविल कह दिया, दुष्ट कह दिया, तो ये यहाँ मेटाफर है। With candles and with lanterns, मोमबत्तियों और लालटेनों से। तो ये जो किसान आए हैं ये क्या लेकर आए हैं? मोमबत्तियां और लालटेन। थ्रोइंग जाइंट scorpion shadows, और उनसे बन रही है बड़े बिच्छू जैसी परछाइयाँ। तो वहाँ पे मोमबत्तियाँ जल रही हैं, लालटेन जल रही हैं, किसान आ रहे हैं, घूम रहे हैं, तो उनकी परछाइयाँ बन रही हैं मोमबत्तियों और लालटेनों की रोशनी में। On the mud baked walls, मिट्टी की दीवारों पर परछाइयाँ बन रही हैं। दे सर्च्ड फॉर हिम, उन्होंने उसे ढूंढा। He was not found, पर वो न मिला। दे क्लिक्ड देयर टंग्स, उन्होंने अपनी जीभ चटकाई। जैसे हम बोलते हुए कई बार ऐसे करते हैं ना, वही बात है। With every movement that the scorpion made his poison, उसकी हर चाल के साथ बिच्छू अपने जहर का मूव्ड इन मदर्स ब्लड, संचार कर रहा था माँ के खून में। They said, उन्होंने कहा। May he sit still, they said, भगवान करे वो बैठ जाए, उन्होंने कहा। May the sins of your previous birth, भगवान करे तुम्हारे पिछले जन्म के पाप, सिंस मतलब पाप, प्रीवियस बर्थ पिछला जन्म, बी बर्नड अवे टुनाइट, जल जाएं आज रात। They said, उन्होंने कहा। मे your suffering decrease, भगवान करे तुम्हारी तड़प कम कर दे, भगवान तुम्हारी तड़प कम कर दे।
The misfortunes of your next birth, तुम्हारे अगले जन्म के दुर्भाग्यों को भी कम कर दे। मतलब गांव वालों का ये सुपरस्टिशन है, अंधविश्वास है कि तुम जितना अभी तड़प रहे हो उससे तुम्हारे पिछले जन्म के पाप भी खत्म हो रहे हैं और तुम्हारे आने वाले जन्म की जो दुर्भाग्य हैं वो भी कट रहे हैं। The misfortunes of your next birth, they said. Next है, आगे बढ़ते हैं। May the sum of all evil, भगवान करे कि कुल बुराई, balanced in this unreal world, बराबर हो जाए इस अवास्तविक दुनिया में। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो दुनिया जिसमें हम रहते हैं ये अनरियल वर्ल्ड है, इसके बाद एक दुनिया और आएगी आगे। Against the sum of good, कुल अच्छाई के मुकाबले। क्या कह रहा है ये कि तुम्हारी जो सारी कुल बुराई की टोटल है वो बैलेंस हो जाए, अच्छाई के बराबर हो जाए, और बिकम डिमिनिश्ड, और कम हो जाए, ख़त्म हो जाए बाय your pen. ये जो तुम दर्द सह रही हो इससे तुम्हारे जो बुराई की टोटल है वो कम हो जाए अच्छाई के मुकाबले। May the poison purify your flesh, भगवान करे जहर तुम्हारे शरीर को साफ कर दे। तो यहाँ पॉइजन का पी और प्यूरिफाई का पी दोनों एलिट्रेशन है। ऑफ डिज़ायर, इच्छाएं, योर स्पिरिट ऑफ एम्बिशन, तुम्हारी महत्वाकांक्षाएं, they said, उन्होंने कहा कि ये सब खत्म हो जाएं, तुम्हारी इच्छाएं, तुम्हारी महत्वाकांक्षाएं। They said and they sat around, उन्होंने कहा और वे चारों ओर बैठ गए। On the floor with my mother in the centre, फर्श पर बैठ गए और मेरी माँ बीच में थी। The peace of understanding on each face, चेहरों पर समझदारी की शांति थी। उन्हें पता था कि हाँ ऐसा होता है जब scorpion काटता है, बिच्छू काटता है। More candles, more lanterns, more neighbours, और मोमबत्तियाँ, और लालटेनें, और पड़ोसी। More insects and the endless rain, और कीड़े आए और ना रुकने वाली बारिश। My mother twisted through and through, मेरी माँ को मरोड़ आ रहे थे बार बार, लगातार। तो यहाँ ट्विस्टेड थ्रू एंड थ्रू के जो टी हैं वो एलिट्रेशन दिखा रहे हैं। ग्रोनिंग ऑन अ मैट, चटाई पर तड़प रही थी। ग्रोनिंग मतलब तड़पना और मैट यानी चटाई। My father sceptic rationalist, मेरे पिता शंकालु, जो जल्दी से किसी पे विश्वास नहीं करते। स्केप्टिक मतलब जो शक करता है, विश्वास नहीं करता। और रैशनलिस्ट यानी वास्तविकतावादी, जो अंधविश्वासों में विश्वास नहीं करता।
Trying every curse and blessing, हर मंत्र और आशीष का प्रयास कर रहे थे कि बस कैसे भी मेरी वाइफ ठीक हो जाए। Powder, mixture, herb and hybrid, चूर्ण, मिश्रण, जड़ी बूटी या मिला जुला सब। He even poured a little paraffin, उन्होंने थोड़ा मोम भी डाला। पोर मतलब डालना, उड़ेलना, और पैराफिन यानी मोम। वैसे ये बहुत अनसाइंटिफिक है, ऐसा करना नहीं चाहिए। पिता को दिखाया है रैशनलिस्ट, पर उन्होंने ये जो किया है बड़ा अनसाइंटिफिक है। कहाँ डाला उन्होंने गरम गरम मोम पिघला हुआ? अपॉन the bitten to, डंक वाले पैर के अंगूठे पर, and put a match to it, और उन पर माचिस की तिल्ली लगा दी, उसको जलाया। I watched the flame feeding on my mother, मैंने आग की लौ देखी मेरी माँ को खाते हुए, मतलब उसके पैर को जला जला के जलते हुए। I watched the holy man perform his rites to tame the poison with an incantation. मुझे उम्मीद है इसको आप फुल स्क्रीन पे देख रहे होंगे मोबाइल के, ताकि आपको एकदम क्लियरली दिखे, और ईयरफोन्स यूज़ में ले रहे होंगे ताकि आपको वॉइस एकदम साफ आए। I watched the holy man perform his rites, मैंने देखा तांत्रिक को विधि विधान करते, राइट्स यानी विधि विधान। To tame the poison with an incantation, जहर को वश में करते हुए झाड़ फूंक से, इनकैंटेशन यानी जादू टोना। आफ्टर ट्वेंटी आवर्स, बीस घंटे बाद, इट लॉस्ट इट्स स्टिंग, उसने अपना डंक खो दिया, मतलब डंक निकल गया। My mother only said, मेरी माँ सिर्फ बोली, thank God the scorpion picked on me, ईश्वर का धन्यवाद कि बिच्छू ने मुझे चुना, एंड स्पेयर्ड माय चिल्ड्रन, और मेरे बच्चों को छोड़ दिया। तो इसी के साथ ये फिनिश हो गई अपनी पोएम। I hope आपको ये समझ में आया होगा। यहाँ पे जो पीजेंट्स हैं, गांव वाले हैं, उनको सुपरस्टिशियस दिखाया है, फादर को रैशनल दिखाया है, और लास्ट में ये बताया है कि माँ इतना तड़पने के बाद भी भगवान को धन्यवाद दे रही है और कह रही है कि मेरे बच्चों को बख्श दिया। इसमें माँ का एक प्यार भी दिखाया है कि माँ कितनी सेल्फलेस होती है। Thank you friends, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो, अपना फीडबैक दो, पसंद आया लाइक करो, नहीं आया डिसलाइक करो, बट कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। जल्दी फिर मिलेंगे english literature के एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much.